हाय गाइस, स्वागत है आपका daily current affairs की क्लास में। आज हम इस वीडियो में 31 January 2024 के इम्पोर्टेंट current affairs के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हमने ये वीडियो आपके आगामी exam को ध्यान में रखते हुए इम्पोर्टेंट एंड सिलेक्टेड क्वेश्चन लिए हैं, ताकि आपके exam की परीक्षा की दृष्टि से कोई भी प्रश्न छूट ना पाए। आपको हमारे वीडियो का content यूज़फुल लगा तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए, ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, Has won the men single title in Australian Open 2024। Australian Open 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, यानिक सिनर ने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब अपने नाम किया है। इटली की युवा टेनिस खिलाड़ी यानिक सिनर ने रूस के डेनियल मेदवेदेव को हराकर पहली बार ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीत लिया है। Sinner has won his first Grand Slam title. Sinner ने अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीता है और सिनर ऑस्ट्रेलियन ओपन में पुरुष एकल का फाइनल जीतने वाले इटली के पहले खिलाड़ी भी बन गए हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन के वीमेन सिंगल इवेंट में बेलारूस की आर्यना सबालेंका ने चीन की किनवेन झेंग को हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीत लिया है। India star tennis player Rohan Bopanna along with Australian partner Matthew Ebden has become the champion in men's double in Australian Open 2024। Bharat के स्टार टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना और ऑस्ट्रेलियन साथी मैथ्यू एबडेन के साथ ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में मेंस डबल में चैंपियन बने हैं। रोहन बोपन्ना ने पहली men's double grand slam title जीता है और ओपन एरा में ऐसा करने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी भी बन गए हैं। Australian Open started in 95। Australian Open की शुरुआत 1905 में हुई थी। Australia Open and USA Open दोनों हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। पुरुष एकल में ऑस्ट्रेलियन ओपन के सर्वाधिक नोवाक जोकोविच ने 10 बार जीत हासिल की है। उनके पास टोटल 24 ग्रैंड स्लैम जीते हैं। ग्रैंड स्लैम क्या है? टेनिस के चार बड़े टूर्नामेंट को ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। ग्रैंड स्लैम में Australian Open, French Open, Wimbledon Open, USA Open शामिल हैं। These are jointly called Grand Slam. इनको संयुक्त रूप से ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Who has been given the best film award in the nineteenth Filmfare Award 2024? Sixty नाइनवें फिल्म फेयर अवार्ड 2024 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे दिया है? इस क्वेश्चन का आंसर है option C, twelfth fail film को नाइन्टी सिक्स फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया है। Film fair award best film में ट्वेल्थ फेल को मिला है। बेस्ट एक्टर रणबीर कपूर उनकी एनिमल फिल्म को मिला है।
बेस्ट एक्ट्रेस में आलिया भट्ट राखी और रानी की प्रेम कहानी इसके लिए मिला है। बेस्ट डायरेक्टर में Vidhu Vinod Chopra twelfth fail film के लिए मिला है। And life time achievement award David Dhawan director इनको मिला है। बेस्ट डेब्यू एक्टर मेल में आदित्य रावल फराज के लिए मिला है। And best debut actress female में अलीजेह अग्निहोत्री फर्रे के लिए मिला है। Best actor in supporting role में विक्की कौशल डंकी फिल्म को मिला है। Best actress critics Rani Mukherjee Mrs Chatterjee versus Norway और Shefali Shah three of us को मिला है। बेस्ट एक्टर क्रिटिक्स में Vikrant Massey twelfth fail film को मिला है। एंड बेस्ट फिल्म क्रिटिक्स में जोरम को मिला है। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Where will H one twenty five helicopters be manufacturing by Tata Group and Airbus? Tata Group और एयरबस के द्वारा H one twenty five helicopters की मैन्युफैक्चरिंग कहाँ की जाएगी? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी वडोदरा में टाटा ग्रुप और एयरबस के द्वारा एच वन ट्वेंटी फाइव हेलीकॉप्टर की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। Tata and Airbus French company will work together to manufacture H one twenty five helicopters. Tata और एयरबस फ्रांस की कंपनी मिलकर एच वन ट्वेंटी फाइव हेलीकॉप्टर की मैन्युफैक्चरिंग के लिए काम करेगी। इसकी मैन्युफैक्चरिंग गुजरात के वडोदरा में की जाएगी। एयरबस एक यूरोपियन बहुराष्ट्रीय एयरबस कंपनी है। Airbus is not only a manufacturer but also a helicopter manufacturer. Airbus निर्माता होने के साथ साथ हेलीकॉप्टर भी निर्माता है। इसका मुख्यालय बेल ब्लैकनेक फ्रांस में है। टाटा ग्रुप के बारे में बात करते हैं तो टाटा समूह की स्थापना 1868 में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। टाटा ग्रुप एक निजी व्यावसायिक समूह है। Products and service in more than 50 countries. 50 से अधिक देशों में उत्पाद और सेवाएं टाटा ग्रुप की है। इसके संस्थापक जमशेदजी टाटा है। Emeritus chairman Ratan Tata ji. Chairman and managing director Natarajan Chandrasekaran है। Next question, who has launch the digital court 2.0 application? Digital court 2.0 application को किसने लॉन्च किया है? इस क्वेश्चन का आंसर है option A, PM Modi ji ने डिजिटल कोर्ट 2.0 एप्लीकेशन को हाल ही में लॉन्च किया है। 2.0 एप्लीकेशन क्या है, आइए समझते हैं। पीएम मोदी जी ने सुप्रीम कोर्ट के डायमंड जुबली सेलिब्रेशन में शामिल हुए थे। प्रधानमंत्री ने डिजिटल सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट्स, डिजिटल कोर्ट 2.0 और सुप्रीम कोर्ट की नई वेबसाइट को भी लॉन्च किया है। 28 जनवरी 1950 को सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। इसके चलते 2.0 एप्लीकेशन पीएम मोदी जी ने लॉन्च किया है।
सुप्रीम कोर्ट भारत का शीर्ष अदालत है। 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था। यह एक संवैधानिक निकाय है। आर्टिकल 124 से 147 में सुप्रीम कोर्ट के बारे में जानकारी दी गई है, जो कि भारतीय संविधान के भाग पाँच और चैप्टर फोर में बताया गया है। वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश सीजेआई डॉक्टर चंद्रचूड़ पचासवें नंबर के हैं एंड वर्तमान में सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की संख्या थर्टी फोर है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who has become the CM of Bihar for the ninth time? Bihar के नौवीं बार सीएम कौन बने हैं? तो friends इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीतीश कुमार बिहार के नौवें बार मुख्यमंत्री बने हैं। Nitish Kumar has taken oath CM for the ninth time. Nitish Kumar ने नौवीं बार सीएम पद की शपथ ली है। गवर्नर राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। Vijay Sinha has been made deputy chief minister. Vijay Sinha ji को उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। बीजेपी के प्रदेशाध्यक्ष सम्राट चौधरी और नेता प्रतिपक्ष रहे हैं। नीतीश कुमार के साथ साथ आठ मंत्रियों ने शपथ ली है। बिहार के बारे में बात करते हैं। बिहार में पहला टाइगर रिजर्व, बिहार में पहला वाल्मीकि टाइगर रिजर्व पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है एंड दूसरा टाइगर रिजर्व कैमूर जिले में तैयार किया जाएगा। बिहार का गठन 22 मार्च 1912 को हुआ था। इसकी राजधानी पटना है एंड मुख्यमंत्री अभी आपको बताया है नीतीश कुमार जी। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। बिहार को लगने वाली सीमाएं उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल एंड अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से साझा होती है। बिहार में विधानसभा सीट 243 है, विधान परिषद सीट 75, राज्यसभा सीट 16 और लोकसभा सीट 14 है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who has become India's first AI unicorn? Bharat का पहला एआई यूनिकॉर्न कौन बना है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन सी कृत्रिम इंडिया का पहला एआई यूनिकॉर्न बन गया है। एआई यूनिकॉर्न क्या है, आइए समझते हैं। AI startup Artificial becomes India's first unicorn in 2024। AI startup Krutrim 2024 में भारत का पहला यूनिकॉर्न बन गया है। इसने एक बिलियन डॉलर का मूल्यांकन हासिल किया और भारत का पहला एआई यूनिकॉर्न बन गया है। यूनिकॉर्न स्टार्टअप क्या है? जब भी किसी स्टार्टअप का वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर मतलब भारतीय रुपए में बयासी करोड़ से ज़्यादा हो जाता है तो उसे यूनिकॉर्न स्टार्टअप कहा जाता है। Artificial was launch just a month ago as a large language AI model. Krutrim को एक महीने पहले ही एक बड़े भाषा एआई मॉडल के रूप में लॉन्च किया गया था। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है तो देखते हैं। On which day is data privacy day celebrated globally every year?
डेटा गोपनीयता दिवस प्रत्येक वर्ष विश्व स्तर पर किस दिवस मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए 28 जनवरी को डेटा गोपनीयता दिवस प्रत्येक वर्ष विश्व स्तर पर मनाया जाता है। This day was started by the Council of European 2006। इस दिवस को 2006 में यूरोप की परिषद द्वारा शुरू किया गया था। इस साल की theme take control of your data, अपने डेटा पर नियंत्रण रखें। इसका उद्देश्य जागरूकता बढ़ाना और गोपनीयता और डेटा सुरक्षा सर्वोत्तम प्रयास को बढ़ावा देना है। आइए आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। In which state has the first naturopathy hospital of North East India been started? पूर्वोत्तर भारत का पहला प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल किस राज्य में शुरू किया है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए असम राज्य में पूर्वोत्तर भारत का पहला प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल शुरू हुआ है। आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल और असम के सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने पूर्वोत्तर भारत में डिब्रूगढ़ असम में पहले योग और प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल के निर्माण की शुरुआत की है। इस अस्पताल में लगभग 100 करोड़ रुपए निवेश किए जाएंगे। योग प्राकृतिक चिकित्सा के पारंपरिक ज्ञान को आधुनिक तकनीक के साथ साथ एकीकृत करने पर ध्यान केंद्रित किया गया है। असम के बारे में बात करते हैं। असम की राजधानी दिसपुर है। Chief minister Himanta Biswa Sarma ji and राज्यपाल गुलाब चंद कटारिया। असम का राजकीय पशु भारतीय गेंडा है। असम में विधानसभा सीट 126, लोकसभा सीट 14 एंड राज्यसभा सीट 7 है। असम के साथ राज्यों की सीमा अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, पश्चिम बंगाल एंड अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री भूटान से साझा होती है। असम में राष्ट्रीय उद्यान Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Dibru Saikhowa national park, Orang national park, Raimona national park, Dehing Patkai national park, ये सेवन पार्क असम में स्थित है। Next question, which edition of the discussion programme on exam has been organised by PM Modi? PM Modi के द्वारा परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, सातवां संस्करण पीएम मोदी के द्वारा परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम शुरू हुआ है। PM Modi spoke to student on January 29 through Pariksha Par Charcha 2024। PM Modi ने 29 जनवरी को परीक्षा पर चर्चा 2024 के जरिए स्टूडेंट से बात की है। परीक्षा पर चर्चा इसका सातवां संस्करण था। इससे पहले पहला संस्करण 16 फरवरी 2018 को आयोजित किया गया था। परीक्षा पे चर्चा के दौरान पीएम मोदी स्टूडेंट के मन से परीक्षा के डर और तनाव को कम करने के लिए टिप्स शेयर करेंगे।
इस इवेंट में पीएम मोदी के साथ करीब 3000 स्टूडेंट शामिल हुए थे। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Where will India's first research based IIT satellite campus be establish? Bharat का पहला अनुसंधान आधारित आईआईटी उपग्रह परिसर कहाँ स्थापित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, उज्जैन में भारत का पहला अनुसंधान आधारित आईआईटी उपग्रह परिसर स्थापित किया जाएगा। The country first research based IIT satellite campus will be set up in Ujjain. देश का पहला शोध आधारित आईआईटी सैटेलाइट कैंपस उज्जैन में स्थापित किया जाएगा। आईआईटी इंदौर द्वारा उज्जैन में सैटेलाइट कैंपस स्थापित करने का प्रोजेक्ट तैयार कर 2023 में मंजूरी के लिए शिक्षा मंत्रालय को भेजा गया था। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who has won the FIH hockey five S women world cup title? FIH hockey five S महिला विश्व कप का खिताब किसने जीता है? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी, नीदरलैंड ने FIH hockey five S महिला विश्व कप का खिताब अपने नाम किया है। तो नीदरलैंड ने किसको हराकर FIH hockey five S महिला विश्व कप का खिताब अपने नाम किया है? आइए जानते हैं। FIH hockey five S महिला विश्व कप का पहला संस्करण ओमान की राजधानी मस्कट में किया गया है। It was held in Muscat, Oman from 24 to 27 January 2024. यह 24 से 27 जनवरी 2024 तक मस्कट ओमान में आयोजित किया गया था। Netherland has won its first gold medal by winning the final against India. Netherland ने भारत के खिलाफ फाइनल जीतकर पहला स्वर्ण पदक हासिल किया है। दोस्तों, ये थे हमारे आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन। आपको हमारे वीडियो का कंटेंट यूज़फुल लगा हो तो कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल सुबह करंट अफेयर की क्लास में। Bye, have a nice day, take care.